Good morning student, we are going to deliver a lecture on for loop. Last video lecture में हमने फॉर लूप के बारे में पढ़ा था। फॉर लूप क्या होता है, क्या इसका सिंटेक्स होता है और कैसे हम फॉर लूप की हेल्प से एक एग्जाम्पल प्रूव करते हैं, ये लास्ट वीडियो लेक्चर में हम पढ़ चुके हैं। आज हम जो वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे वो optional expression in for loop. मतलब भाई कहने का मतलब आपके पास तीन लूप के अंदर तीन चीजें होती है, जैसे initialization expression, test expression, update expression. इन तीनों को, इन तीनों में से किसी भी एक को आप ऑप्शनल रख सकते हैं या तीनों को भी आप क्या कर सकते हो, ऑप्शनल कर सकते हो। फर्स्ट एग्जांपल देखिए हमारा, देखो यहां पर क्या है, हमने सेमीकोलन लगा के छोड़ दिया, तो इसका मतलब क्या है, इनिशियलाइजेशन यहां पर नहीं है। आपने कंपाइलर को ये बता दिया इनिशियलाइजेशन हमने कहीं बाहर कर रखी, खाली सेमीकोलन लगा के छोड़ दिया, तो ये क्या हो गया आपका, ऑप्शनल हो गया। यहां पे देखिए, देखो सपोज करो कोई आपका लूप है, आई की वैल्यू क्या कर दी वन। आप क्या चाहते हो, लूप के अंदर इनिशियलाइज नहीं कराना चाहते, तो पहले उसको डिक्लेयर कर दो। यहां पर क्या कर दो, सेमीकोलन। सेमीकोलन का मतलब कंपाइलर समझ जाएगा कहीं ना कहीं बाहर कहीं इनिशियलाइज करा रखा है, तो इसका मतलब क्या है, आप इनिशियलाइजेशन को ऑप्शनल कर सकते हो। आप यहां, यहां भी लिख सकते हो और बाहर भी। यहां आपने सेमीकोलन लगा के छोड़ दिया तो कंपाइलर ये, कंपाइलर ये समझ जाएगा कि भाई ये जो आपकी इनिशियलाइजेशन है वो ऑप्शनल है, कहीं ना कहीं इसको बाहर इनिशियलाइज कर दिया। जैसे i less than equal to ten, i plus plus, ये क्या है आपका बॉडी ऑफ लूप। तो आप इनिशियलाइजेशन को ऑप्शनल कर सकते हैं। हमारा नेक्स्ट देखिए, जैसे हमने यहां पर एग्जांपल में ले रखी है, देखो आई की वैल्यू वन, ये सेमीकोलन लगा दिया। देखो फर्स्ट क्या होता है आपका इनिशियलाइजेशन, फिर टेस्ट एक्सप्रेशन, फिर आपकी अपडेट एक्सप्रेशन। इनिशियलाइजेशन क्या है आपका, मतलब भाई यहाँ क्या है, ऑप्शनल है, मतलब यहाँ कंपाइलर क्या समझेगा, इसको कहीं ना कहीं बाहर डिक्लेयर कर दिया, इसको बाहर इनिशियलाइज करा दिया, तो यहाँ सेमीकोलन लगा के छोड़ देंगे। अब नेक्स्ट क्या है हमारा अपडेट एक्सप्रेशन, हमने क्या कर दिया, ऑप्शनल बना दिया। देखो एक आई वेरिएबल लिया इंटीजर टाइप का, देखो इनिशियलाइजेशन है, टेस्ट एक्सप्रेशन है, पर यहां पर कौन सी नहीं है। देखो तीन एलिमेंट होते हैं फॉर लूप के अंदर। फर्स्ट क्या होता है इनिशियलाइजेशन, सेकंड क्या होता है टेस्ट एक्सप्रेशन, थर्ड क्या होता है आपका अपडेट एक्सप्रेशन। देखो इनिशियलाइजेशन भी है, टेस्ट एक्सप्रेशन भी है, क्या नहीं है हमारा अपडेट एक्सप्रेशन नहीं है। वो हमने क्या कर दिया, बॉडी ऑफ लूप के अंदर लगा दिया। तो इसका मतलब क्या है, हमने किसको, किसको ओमिट कर दिया, यहां पर किसको ओमिट कर दिया, अपडेट एक्सप्रेशन को। ऐसा आप फॉर लूप के साथ आप काम कर सकते हैं।
नेक्स्ट एग्जाम्पल में हमने इनिशियलाइजेशन भी और अपडेट एक्सप्रेशन दोनों ही हमने ओमिट कर दी फॉर लूप के अंदर। देखो बाहर हमने इनिशियलाइज करा दिया आई की वैल्यू वन, यहाँ सेमी कोलन लगा दिया तो कंपाइलर को आपने ये बता दिया जो हमने इनिशियलाइज किया वो कहीं ना कहीं हमने बाहर इनिशियलाइज करा दिया। I less than equal to ten. अगर आपको दोनों ही ओमिट करनी हो तो उसका सिंटेक्स क्या रहेगा, आप बाहर क्या करा दो, इनिशियलाइज करा दो या सेमी कोलन लगा दोगे तो इसका मतलब ये कंपाइलर समझ जाएगा ये कहीं ना कहीं आपने बाहर इनिशियलाइज करा दिया। केवल आपने लूप के अंदर क्या दी, test expression I less than equal to ten. देखो यहाँ पर अपडेट भी नहीं है, अपडेट आपने किसके अंदर लगा दिया, बॉडी ऑफ लूप के अंदर। ये भी आप काम करा सकते हो। अब नेक्स्ट देखिए आपका, अगर आपका ऐसा ना ही तो आपका इनिशियलाइजेशन है, ना ही टेस्ट एक्सप्रेशन है, ना ही अपडेट एक्सप्रेशन है, तो वो लूप क्या बन जाएगा आपका, इनफाइनाइट लूप बन जाएगा। मतलब कहने का मतलब क्या है, आप किस में चले जाएंगे, इनफाइनाइट की कंडीशन में चले जाएंगे। ये देखिए यहां पर इनफाइनाइट लूप्स हैं, यहां पर ओमिट किस एक्सप्रेशन को कर रखा है, टेस्ट एक्सप्रेशन, मतलब कंडीशन ही नहीं है। यहां पर के देखो आई एक वेरिएबल लिया इंटीजर टाइप का, इनिशियलाइजेशन कर दिया, पर क्या नहीं है हमारी टेस्ट एक्सप्रेशन नहीं है। देखो इनिशियलाइजेशन भी है, अपडेट एक्सप्रेशन भी नहीं है, और क्या नहीं है हमारा टेस्ट एक्सप्रेशन नहीं है। तो कंडीशन कैसे मैच करेगा, तो इस कंडीशन में आपका लूप किस में चला जाएगा, इनफाइनाइट की कंडीशन में चला जाएगा। देखो हमें ये तो पता है आई की वैल्यू कहां से स्टार्ट होगी, टेन से स्टार्ट होगी, पर कहां तक जाएगी, मतलब हमारी कंडीशन नहीं है, हमारी टेस्ट एक्सप्रेशन नहीं है। मतलब मेरे को सपोज करो मैं, मैं घर से चल पड़ता हूं, पर मेरे को, मेरे को ये नहीं पता मेरे को जाना कहां है, तो मैं किस कंडीशन में चला जाऊंगा, इनफाइनाइट कंडीशन में। तो देखो स्टार्टिंग आपका स्टेप क्या है, आई की वैल्यू क्या है, टेन से स्टार्ट है, पर कहां तक जाएगी, यहां पर टेस्ट एक्सप्रेशन ही नहीं है, तो पता ही नहीं है कहां तक जाएगी, तो वो लूप किस में चला जाएगा, किस में चला जाएगा, इनफाइनाइट में। ऐसे लूप क्या हो जाते हैं आपके, इनफाइनाइट हो जाते हैं। अब एक और देखिए आप एम्प्टी लूप, एम्प्टी लूप देखिए, जैसे क्या है, आई की वैल्यू क्या है वन, सपोज करो आई की वैल्यू क्या है one, I less than equal to equal to ten, I plus plus. ये लूप कैसे काम करेगा आप, ये सेमी कोलन का मतलब क्या है, इस लूप के अंदर क्या है, नल ऑफ स्टेटमेंट है। आई बराबर है, आई को वैल्यू इनिशियलाइज क्या करी one, I less than equal to ten, I plus plus.
सेमीकोलन मतलब चाहे आप यहाँ लगा दो चाहे आप यहाँ लिख दो, बात एक ही है। इस फॉर लूप के अंदर क्या है, ये सेमीकोलन है, और सेमीकोलन का मतलब क्या होता है, नल ऑफ स्टेटमेंट। इस लूप के अंदर कोई भी स्टेटमेंट नहीं है। सपोज करो मैं यहाँ पर ये लिख देता हूं, एक बार ये एग्जाम्पल देखिए, आई बराबर आई की value one, I less than equal to ten, I plus plus, और ये लिख देता हूं सी आउट आई। तो यहां से क्या रिजल्ट आएगा आप बताइए, एक मिनट सोचिए आप। चलो आपने शायद सोच लिया होगा, आई की value one, one less than equal to ten, I plus plus. देखो जो ये स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट ये नेक्स्ट स्टेटमेंट पे है, ये इस लूप के अंदर नहीं है, ये ध्यान रखना। अगर आपका ये नहीं होता तो ये माना जाता ये स्टेटमेंट किसके अंदर है, लूप के अंदर है। आप सभी को पता है जो सिंगल स्टेटमेंट होती है उसके लिए ब्रेसेस लगाओ या ना लगाओ आपका आपकी मर्जी होती है। अगर मल्टीपल स्टेटमेंट लूप के अंदर लेनी होती है तो ये ब्रेसेस आपको लगानी पड़ती है, अगर सिंगल स्टेटमेंट के लिए आपकी जरूरत नहीं होती। तो अगर आपने यहां पर सेमीकोलन लगा दिया तो केवल ये सेमीकोलन इस तरह ट्रीट करेगा, आई की value one, one less than equal to ten, condition true, इसके अंदर चला जाएगा। सपोज करो यहां पर क्या है, आई की वैल्यू प्रिंट करा रखा, जो ये आई की वैल्यू है ये क्या है, नेक्स्ट स्टेटमेंट पे। चाहे आप इस सेमीकोलन को यहां लगा दो चाहे आप यहां लगा दो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो ये स्टेटमेंट है ये आपकी नेक्स्ट स्टेटमेंट है, यहां से क्या प्रिंट होगा, आपका जो आउटपुट आएगा वो इलेवन आएगा। देखो हमने एग्जाम्पल दे रखा है यहाँ पर, आई की value one, one less than equal to ten, condition true, true तो इस सेमीकोलन में चला जाएगा। ये जो है ये किस पे है, नेक्स्ट स्टेटमेंट पे। इस सेमीकोलन का मतलब क्या है, इस लूप, लूप के अंदर क्या है, नल ऑफ स्टेटमेंट है। फिर ये लूप में चला जाएगा, आई की वैल्यू क्या हो जाएगी टू, फिर कंडीशन चेक करेगा यहाँ two less than equal to ten, condition फिर क्या होगी आपकी ट्रू, ट्रू होगी तो फिर इस इस स्टेटमेंट में चला जाएगा, क्योंकि लूप के अंदर केवल यही स्टेटमेंट है और इसको बोलते हैं null of statement. Two less than equal to ten, condition true. इस तक कब तक चेक करता रहेगा, आई की वैल्यू क्या हो जाएगी टेन। देखो आई की वैल्यू कहां तक चेक, चेक करेगा ten, ten less than equal to ten, condition क्या होगी ट्रू, ट्रू तो फिर इसमें चला जाएगा। फिर लूप में जाएगा तो यहां से क्या हो जाएगी, आई की वैल्यू टेन थी, आई की वैल्यू हो जाएगी इलेवन। फिर चेक करेगा इलेवन लेस देन टेन, आई की वैल्यू इलेवन हो चुकी है, eleven less than ten, condition क्या होगी फॉल्स, फॉल्स होते ही इस लूप से बाहर हो जाएगा। बाहर आते ही क्या हो जाएगी, नेक्स्ट स्टेटमेंट पे आएगा, नेक्स्ट स्टेटमेंट पे ये है आई की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी और आई की वैल्यू यहां से क्या प्रिंट होगी इलेवन। ये ध्यान रखना।
Declaration of variable in the loop. देखो भाई, हम आप लूप के अंदर भी हम वेरिएबल को डिक्लेयर कर सकते हैं। सपोज करो हम स्टार्टिंग में जब प्रोग्राम बनाते हैं तब वेरिएबल को डिक्लेयर करते हैं इन टाइप। ये जरूरी नहीं है आप स्टार्टिंग टाइम ही वेरिएबल को डिक्लेयर करो, जहां पर भी आपको जरूरत लग रही है भाई यहां पर मेरे को एक वेरिएबल चाहिए तो वहीं पर आप डिक्लेयर कर सकते हो, लूप में नहीं, कहीं पर भी आप डिक्लेयर कर सकते हो। तो ऐसा आप, ये आपका वैलिड है, लूप में ऐसा काम आप कर सकते हो। इंट आई बराबर वन, पर यह ध्यान रखना इस आई का स्कोप यहां से लेकर यहां तक ही है। अगर इस आई को आप यहां से बाहर एक्सेस करोगे तो यहां पर क्या एरर जनरेट करेगी। अभी आप एक एग्जाम्पल में देखेंगे, देखो एक आपने एक आई वेरिएबल डिक्लेयर किया लूप के अंदर, इंट आई बराबर है, आई की वैल्यू इनिशियलाइज की one, one less than equal to ten, condition मतलब दस बार आपका लूप चलेगा। अगर आप इस आई की वैल्यू को इस लूप से बाहर प्रिंट कराओ, जैसे ये जनरेट करेगा क्या एरर, आई कोई वेरिएबल नहीं, क्योंकि इस आई का स्कोप यहां से लेकर यहां तक है। इस आई को आप यहां से लेकर इस पेरेंथीज से लेकर इस पेरेंथीज तक ही यूज कर सकते हो, इसके बाहर आई का स्कोप नहीं है। इसके बाहर आपको यूज करना है तो वेरिएबल आपको यहां डिक्लेयर करना पड़ेगा। देखो अब आपने एक नया लूप लिया तो आपको फिर से आपको वेरिएबल डिक्लेयर करना पड़ेगा, क्योंकि इस आई का स्कोप यहां से लेकर यहां तक था, इसमें यह काम नहीं करेगा। अगर आपने यहां पर वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया इन टाइप तो आपको दोबारा डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं है। अगर दोबारा डिक्लेयर करोगे तो फिर आपकी एरर आएगी। इस तरह आप ऑप्शनल स्टेटमेंट पे काम करते हो। मैंने बताया आज के जो वीडियो लेक्चर में बताया, फॉर लूप में आप कई जगह यूज कर सकते हो, जैसे ओमिट कर सकते हो आप इनिशियलाइजेशन को भी, टेस्ट एक्सप्रेशन को भी, अपडेट एक्सप्रेशन। देखो अगर आप इनिशियलाइजेशन को आप ओमिट करना चाहते हो तो खाली क्या कर दो, जहां इनिशियलाइज करते हो वहां पर क्या करा दो, सेमी कोलन लगा दो, तो कंपाइलर ये समझ जाएगा भाई कहीं ना कहीं बाहर इनिशियलाइज करा रखा है। अगर आप टेस्ट एक्सप्रेशन को भी आप ओमिट करना चाहते हो तो यहां पर भी सेमी कोलन लगा के छोड़ दो। जैसे आपने यहां पर देखो, इसका मतलब कंपाइलर समझ गया यहां पर भी इनिशियलाइजेशन नहीं है, पहले कहीं ना कहीं बाहर करा रखी है, यहां पर टेस्ट एक्सप्रेशन भी नहीं। अगर आपकी टेस्ट एक्सप्रेशन नहीं होगी तो उस कंडीशन में आपका इनफाइनाइट लूप बन जाएगा। तो आप किसी भी तीनों में से इनिशियलाइजेशन को भी, टेस्ट एक्सप्रेशन को भी, अपडेट एक्सप्रेशन को, किसी भी तीनों को आप ऑप्शनल स्किप कर सकते हैं, तीनों को भी कर सकते हैं, दो को भी कर सकते हैं। इस तरह आप फॉर लूप पर काम करते हैं। Thank you, have a nice day.